Hello guys, welcome back to JK Study Online. Guys, मैं लाया हूं आपके लिए एक important notice. Guys, JKP constable की वैकेंसीज़ को JKSSB ने एडवर्टाइज कर दिया है। टोटल कितनी वैकेंसीज़ हैं तो मैं आपको बता दूं 4002 वैकेंसीज़ हैं जिसको एडवर्टाइज़ किया है JKSSB ने। क्या उसके लिए Age criteria है, एज रिलैक्सेशन क्या मिलेगी या नहीं मिलेगी वो भी डिस्कस करेंगे, और साथ में क्या Physical standards रहेंगे इसके फिजिकल को क्लियर करने के लिए सारा डिस्कस करते हैं गाइस इस वीडियो में। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं ये नोटिफिकेशन को सब्जेक्ट है advertisement for the post of constable in J and K police. JKP में कांस्टेबल की वैकेंसीज। डिपार्टमेंट रहेगा होम डिपार्टमेंट के अंदर आता है जेकेपी, ये आपको ध्यान में रखना है। टोटल वैकेंसीज इन्होंने यहाँ मेंशन किया है 4002 वैकेंसीज रहेंगी टोटल। क्या रहेगा कैटेगरी वाइज ब्रेकअप वो भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा आपको। सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए date of commencement for submission of online application. जो ऑनलाइन एप्लीकेशंस हैं वो स्टार्ट होंगी थर्टीथ ऑफ जुलाई से स्टार्ट हो जाएंगी और लास्ट डेट सबमिशन की रहेगी ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त, यानी लगभग आपको वन मंथ मिलेगा अप्लाई करने के लिए। और एनेक्सर ए बी सी में आप देख सकते हैं कि पोस्ट, कैडर, पे लेवल इन सबको, ठीक है। इसके बाद पोस्ट बताई हैं total, appointment of candidates, domicile, ये तो आपको पता ही है, ये मेन टर्म्स रहती ही हैं। वैकेंसीज हम देख चुके हैं। एज लिमिट ओपन मेरिट के लिए मिनिमम 18 ईयर्स के होने चाहिए और मैक्सिमम 28 का होना चाहिए, ठीक है। यहाँ ही मेन इशू है, कुछ कैंडिडेट्स यहाँ पे डिमांड कर रहे हैं एज रिलैक्सेशन के लिए और उनकी डिमांड्स बिल्कुल जायज़ हैं, क्योंकि ये नोटिफिकेशन अगर देखा जाए तो लगभग फोर टू फाइव ईयर्स के बाद यहाँ जेकेपी में देखने को मिली है। बॉर्डर बटालियंस को हम एक्सक्लूड करते क्योंकि वो एक एक्सक्लूसिवली सिर्फ उन्हीं के लिए थी जो बॉर्डर बटालियन में रहते थे, वो स्पेशल वैकेंसीज थी। अगर देखा जाए फोर टू फाइव ईयर के बाद अगर ये वैकेंसीज आई हैं तो इसके लिए इनको एज रिलैक्सेशन तो मिलनी ही चाहिए, तो इसकी आपको आवाज़ उठानी पड़ेगी। लास्ट टाइम भी ऐसा ही हुआ था JKPSI के टाइम पर, बच्चों ने अपना जो जेन्युइन इश्यू था वो गवर्नमेंट को की तरफ रखा था उन्होंने और उन्होंने उसे फिर सुना था और एज को बढ़ाया था, ठीक है। तो एज रिलैक्सेशन आपको मिल सकती है अगर आप अपने एफर्ट्स रखोगे। तो ओपन मेरिट के लिए 18 टू 28 है, यही सेम क्राइटेरिया एज का मिनिमम मैक्सिमम का। S C S T, S T one और एस टी टू आपको पता ही है, पहले गुज्जर बक्करवाल ये सारी आती थी, फिर उसके बाद कुछ और तबकों में को इसमें ऐड किया गया था, ठीक है, वो एस टी टू के अंदर आएंगे। आर बी का भी सेम ही है। ए एल सी यानी एक्चुअल लाइन ऑफ कंट्रोल और इंटरनेशनल बॉर्डर वाले, उनकी भी सेम मिनिमम और मैक्सिमम एज रहेगी। उसके बाद ओ बी सी का भी सेम ही है, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन का भी सेम ही है और इन सर्विस का भी सेम ही है, मिनिमम एटीन और मैक्सिमम यहाँ पे थर्टी ईयर्स रखा गया है, ठीक है। गवर्नमेंट सर्विस वालों के लिए भी सेम एटीन टू ट्वेंटी एट ही है। उसके बाद एस पी ओ होंगे तो उनके लिए eighteen to forty maximum age है, ठीक है। ये सारा था Age criteria. इसके बाद है क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए इसके लिए। तो क्वालिफिकेशन आप सबको पता है, इसके लिए आपको मैट्रिक पास होना चाहिए, यानी सिर्फ आपको टेंथ पास होना ज़रूरी है इसके लिए, ठीक है। ये है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन इसके लिए, ठीक है। इसके बाद है एप्लीकेशन ऑफ रिजर्वेशन, ठीक है। इसके बाद है रिजर्वेशन, किस रिजर्वेशन के बारे में बताया है कि आपके पास जो भी सर्टिफिकेट्स रहेंगे आपके रिजर्व कैटेगरी के, वो कट ऑफ डेट तक वैलिड होने चाहिए, नहीं तो आपको वो रिजर्वेशन नहीं मिलेगी, ठीक है। हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन का भी इन्होंने बताया हुआ है, वो रहती है person with disability are not eligible for this post, ठीक है। जैसे कि हर पोस्ट के लिए पर्सन विद डिसेबिलिटी रहते हैं, यहाँ वो नहीं रहेंगे। यहाँ पे कौन रहेंगे, तो यहाँ पे रहेंगे एक्स सर्विसमैन, ठीक है। एक्स सर्विसमैन यहाँ पे होंगे हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन के अंडर, ठीक है। फिर इसके बाद आपको मैं लेके चलता हूँ एप्लीकेशन फ़ी जो है वो बढ़ा के इन्होंने सेवन हंड्रेड रुपीज़ कर दी है। ये थोड़ा मुझे ज़्यादा लग रहा है क्योंकि जनरल के लिए सेवन हंड्रेड और इवन कैटेगरीज़ के लिए भी एस सी एस टी और ई डब्ल्यू एस के लिए सिक्स हंड्रेड रुपीज़ पे करने पड़ेंगे, ठीक है। चलो ये तो रही फ़ी क्या रहेगी अगर आप ऑनलाइन जब अप्लाई करोगे, ठीक है। इसके बाद date of centre, date of examination वो आपको बाद में बताया जाएगा। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन सबसे पहले उन्होंने बताया है कि होगा आपका रिटन एग्जामिनेशन, जिसके बेस पे आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, जिसमें नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी, यानी या तो 120 या 100 मार्क्स का पेपर रहेगा। वो अभी सिलेबस इन्होंने नहीं बताया है, वो आपको बाद में बताएंगे। हाँ, इसमें N C, N C C और साथ में एन सी सी के A B C certificate holders हैं, उनको दो परसेंट, थ्री परसेंट और फाइव परसेंट मैक्सिमम मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है। फिर उसके बाद है Physical standard. Physical standard आपको five feet, five feet six inch होना चाहिए मिनिमम, और चेस्ट आपकी विदाउट एक्सपेंडेड थर्टी टू और विद एक्सपेंशन thirty three one upon two यानी थर्टी थ्री एंड हाफ होनी चाहिए। फीमेल्स के लिए हाइट है फाइव फीट टू इंच, ठीक है, मिनिमम है ये, इतना होना चाहिए, फिर ही आप अप्लाई कर पाओगे इसके लिए। फिर उसके बाद है Physical एंड्योरेंस टेस्ट, मतलब कि क्या आपको इसके लिए क्राइटेरिया रहेगा। सिक्सटीन हंड्रेड मीटर रेस आपको सिक्स एंड हाफ मीटर में, सिक्स एंड हाफ मिनट्स में, यानी सिक्स मिनट और हाफ, सिक्स मिनट और हाफ मिनट में आपको क्लियर करनी है। साढ़े छः मिनट में आपको सोलह सौ मीटर, वो जो पहले भी होती थी वही है सेम, और ट्वेंटी पुशअप करने हैं मेल्स को। फीमेल्स के लिए ये थाउजेंड मीटर्स रहती है, ठीक है, थाउजेंड मीटर्स रहती है, और उसको इन्होंने क्लियर करना है सेम टाइम रहेगा, साढ़े छः मिनट में आपको फीमेल्स को थाउजेंड मीटर्स को क्लियर करना है और इनको शॉर्ट पुट इसकी जगह पे होगा, ठीक है। फोर के जी का एक स्टोन जैसे ही समझ लो वो होता है शॉर्ट पुट बॉल, उसको आपको थ्रो करना होता है इसमें। और अटैम्प्ट्स आपको इसमें मिलेंगी लगभग अटैम्प्ट्स यहाँ पे नहीं बताई है, नहीं बताया हुआ है कि feet in three attempts, three attempts में आपको फोर्टीन एंड हाफ फीट तक इसको गिराना है, ठीक है। ये आपको Physical standard में रहेगा फीमेल्स के लिए। इसके बाद है यही जो स्टैंडर्ड्स बताए हुए हैं कि थर्टी इयर्स के कम कम अगर एज होगी आपकी तो आपको वही जो बताया हुआ है वही स्टैंडर्ड रहेगा। थर्टी टू फोर्टी ईयर अगर किसी की एज रहेगी तो आपको 1600 मीटर को साढ़े सात मिनट में क्लियर करना है और पुशअप भी ट्वेंटी से सिक्सटीन हो जाएंगे। और अगर फोर्टी से भी ज़्यादा एज है तो साढ़े आठ मिनट में आपको रेस को क्लियर करना है और पुशअप भी आपके ट्वेल्व हो जाएंगे, ठीक है। ये आपका ध्यान में रखना फीमेल और मेल का क्या है अगर एज आपकी थर्टी प्लस होगी। फिर उसके बाद है सिलेबस, उन्होंने यही बताया हुआ है कि सेपरेटली बताया जाएगा, ठीक है गाइज। ये सारा था इसमें। अब आपको अगर इसके लिए कुछ, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो इसके लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे ड्यू टू जो मैक्सिमम एज इसमें ट्वेंटी एट रखी हुई है, ठीक है। तो आप इसके लिए आवाज़ उठा सकते हैं, एलजी पक्का इसकी बात को सुनेंगे और एज जो है आपको एक्सटेंड हो जाएगी, लेकिन उसके लिए आपको अपने एफर्ट्स लगाने होंगे, ठीक है गाइस। बहुत ही ज़्यादा एक इम्पॉर्टेंट नोटिफिकेशन है ये कांस्टेबल की। लगभग फोर थाउजेंड प्लस कैंडिडेट्स को इसमें एम्प्लॉयमेंट मिलने जा रही है। लगभग सिक्स मंथ मैक्सिमम मैं बोल सकता हूँ उसके अंडर ये पूरी प्रोसीजर कंप्लीट हो जाएगा, सिलेक्शन प्रोसेस। तो गाइस आपको मैंने बता दिया है कब से आपने अप्लाई करना है और किस तरह से आपको इसके Physical स्टैंडर्ड्स के लिए तैयारी करनी है। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही। Thank you, जय हिंद।